हलो फ्रेंड्स आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि 18 प्लस एज ग्रूप वालों के लिए वैक्सीन स्लोट कब ओपन होता है इसका कैसे पता चलता है तो फ्रेंड्स चलते हैं वीडियो में आगे सबसे पहले आप अपने मुबाइल पे पेटीम एप डाउनलोड करो और आप देख सकते हैं स्क्रीन पे मैं पेटीम ओन करता हूँ उसके बाद आप देख सकते हैं स्क्रोल करके नीचे आएंगे तो वाट्स न्यू में देख सकते है vaccine finder इस पे क्लिक करेंगे इसके बाद आपको age select करनी है age 18 to 14 वो doge 1 select करना है अब आपको अपना state और district select करना है मैंने अपना state राजतान select कर लिया है और district में मैंने seeker अब मैं क्लिक करता हूँ check availability पे तो आप यहां देख सकते हैं no slot available अब इसके नीचे जो का है notify me when slots are available आप इस पे क्लिक करें अब आप देख सकते हैं screen पे कि जब भी आपके district में किसी भी center पे vaccine slot खुलेगा उसी time आपको notification मिल जाएगा अब आप वापिस home page पे आके screen को ऊपर की तरफ scroll करेंगे तो screen के top पे message का logo है उस पे क्लिक करें आप देख रहे हैं कि मेरे 17th को message आ गया जिसमें मैंने जहां का registration किया था वहां के center का नाम age group number of vaccine सब अविलेबल है आप message देखते ही तुरंद अपना slot book कर लें कोविन एप पे जाके जैसा कि मैंने किया दोस्तों अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो please like और share करें thank you